कि बूरी नजर वालों का मुझ काला आप लोग बूरी नजर में मनते हों कि इविल आई बूरी नजर मैं तो बहुत मानता हूं बस मुझे लगता है कि कोई बहुत मानता हूं एक्वेर्यम के ऊपर निम्बू मिर्ची यहालत रहा है मैं यहां पर मैंने निम्बू मिर्ची नए टांगा गडवर हो गया ना यह वाला पैलोडेरियम वैंग्लोर ऑफिस में और आपने हाली में इसका वीडियो देखा था मेकिंग का सभी एन उनफॉचनेटली एक दो हफ्ते में इसमें एक लीक नीकलाया पीछे की तरफ लीक में दिखाता हूं टा justement जो prophec theyreth सो मैंने सचा आज इस मोखे का फाइदा उटाय। मोके का फाइदा उताया हुआ दॉत मके का फाइदा उटा जगल है। तो उटाएंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि ऐसा अगर सिचुएशन आता है जहां पर रणिंग टांक में अगर लीक होता है तो कैसे फिक्स कर सकते हैं उकैं अभी ये ितड हमнов glaub practice से और बहुत बार करने से हमने Fr kya है बटीए अमरा अपका को दूसरा में नन होगा और को या दूसरे वीडियो में आपने तीसरा में भी देखा कोग不好 अपने हिसाब से करेक्ट नौत Marshis यहां तक लीक हुए, वहां तक पानी डाउन किया है, एर पंप डाला है, बिकाज इसमें फिश है, याद है ना, इसमें कुछ लोचिज और डेनिसोणी बाब्स बगरा है, इसमें हमने एर पंप डाला है, ताकि फिश को कोई तकलीफ ना हो, दूसरा, हम constantly spray कर रहे हैं because हमारा पूरा system down है यह system में every one hour 10 minutes के लिए पानी waterfall के जैसा भी आता है और पानी wood के उपर भी आता है ताकि plants के root में पानी आए अब दोनों नहीं हो रहा है तो हमें spray करते रहना पढ़ेगा नहीं तो plants सूख जाएंगे यह वीडियो इंट्रेस्टिंग है टेक्निकल है कुछ चीज़े समझने वाली बात है और आप जादा अच्छा समझोगे अगर मेरा motivation अच्छा हो और उसके लिए मुझे like चाहिए like तो like बज्जाते रहो ओके वो रेडियो मिर्ची का है नहीं फिर भी like बज्जाते रहो ओके मज़ा आएगा और वीडियो देखते रहो आकरी तक देखो लीक यहां पर है यह साइड पर पूरा सिलिकॉन यहां तक चूट गया था हमने इसको क्लीन किया है अच्छे से सिलिकॉन को निकाला है जो भी पुराना सिलिकॉन था निकाला है एक दो इंच वहां पर जब जिसने भी यह बनाया एक लड़के ने बनाया था एंड वहां पर सिलिकॉन नहीं था और मैंने देखा और मैंने उसको बोला था फिल करने के लिए बट उसने फिलिंग तीक से नहीं किया था यह उपर का दो इंच इंच लिए बेखिश्ट और यह तक लेखा और हमने पुरा पुराना सिलिकॉन जिच निकाल के यह सब नीचे पड़ाय गंदा सा सिलिकॉन पर ऑफ्स हैंड यह हमने तोड़ा एक्स्टर यह दो इंच तक लीख हो रहा था बट मैंने तोड़ा करने किस्ट अन्दर सीफ हो असलिकॉन और यहां फो अधा सलिकॉन निरू सैं कॉन नजलिख एक अग्ग सौन्टे哈哈哈 जब भी एक अग्सिस्सटंग टैंक राधि हो ता है और हमें सलिकाव निकालना है तो एक ब्लेड उसकरने शार्प ब्लेड इसकर आपका वह शेविंग ब्लेड वगएरा काम नहीं आएगा बट यह जो प्रफ वाला ब्लेड है तोरह स्ट्रॉंग रहता है मोटा रहता है बहुत इंपोर्टेंट है अराम से करना है का यह जल्दबाजी का काम नहीं है ठीक है हमारे सं यह प्रिक प्रिकॉशन एंड बेरी पेशिंट सादानी से अच्छी सिलिकॉन को निकालना है ताकि कोई भी रेसिडिव ना रहे एंड उसको उसके बाद पेपर से या कपड़े से क्लीन करना है आप टिशु पेपर यूज कर सकते हो या कोई जो माइकर फाइबर क्लाता है अच्छे से निकालो मतलब हम लोग हमारे बाशा में बोलता है उसका वो चिप चिप या तेल निकालना है वो ग्रीसी नहीं होना चाहिए ताकि जब नाया सिलिकॉन डालेंगे वो अच्छे से चिपकेगा नो दूसरा काम क्या है विकॉज यह जो जगा है यह तोड़ा रिस है और ये एक स्ट्रेट पीस यह तोहिए नविल दोनों को हम यहाँ परंधि करेंगे ऐसा ऐफ्र्फित होगा थाकि यह गलास और ये glass दोनों join हो जाए और दूसरा piece जो है यहाँ पर नीचे fit होगा ऐसा ओके बाहर से भी fit कर सकते हैं जैसे अभी ऐसा बाहर से भी fit कर सकते हैं बट ये गंदा दिखेगा ना अगर अंदर हो गया तो पानी बरने के बाद दिखेगा ने सो यह पीस अंदर और यह जो पीस है यह ऐसे ओपर सो यह ऐसा fit होने वाला है और सिलिकॉन में fit करेंगे ओके इस इस दो प्लान चलो संदीब्बाय को बलाते हैं एंड हम आगे का काम करते हैं नो एक और option है नो यह ट्राइंगल ऐसा हो गया मैंने बोलाता यह ग्लास ऐसे fit करे करेंगे मैं मुझे लगता है कि अगर ऐसे fit करेंगे तो जादा बेटर है और संदीबाय से भी पूछते है कि कौन सा बेटर है बिकर्स जादा ग्रिप मिलेगा है ना ठीक है तो लेट्स डूदार ओके सो संदीब मैं बोल रहा था कि इसको ऐसे डालेंगे तुम कह रहे हो कि अजय कि जादा है यह से डालेंगे तुम्हे क्या लगता है अचली बेटर है कि मतलब अगर इस सरफ डालेंगे तो बेटर था बड़े कि अधर बेटर था बड़े विजिबल के सब से अचा नहीं लगता है कि ए गंदर दिखेगा ना तरषी तकी साइड वाल में जाएगा सब्सक्राइब करें तो यहां पर नीचे हो गया तो बाद में गंदा दिखता है नो यहां पर अच्छली मैं एक इन इंच का ग्लास भी यूज कर सकता था चोटा सा यहां पर कुछ रख सकता है कुछ डेक्रेशन आइटम हो गया या कुछ पॉट हो गया आगे जाके मैं कुछ रख सकता हूं तो तोड़ा स्पेस मिलेगा मेरेको एंट्रेस्टिंग लगेगा ना कोई मनी प्लांट का रख दिया वैसे भी पानी आ रहा है सब कुछ है तो वह सो इनफ था चीजों का प्लेश्मेंट एंड प्लेश्मेंट का मार्किंग ठीक से करना बहुत जुरूरी है अराम से करो ठीक से करो एंड बहुत इंपर्टेंट है बिकोज आगे जाके हमें पता चलेगा कि कौन सा कैसे बैटेगा किदर बैटेगा अभी यह ब्रेस के लिए प्लाडव आइडिया है तो हमने एक काली बाटल लिया है पाइप को उसके अंदर रखके स्टोन या सांड कुछ भी अगर बर दे तो सपोर्ट जैसा बन जाएगा एक फांदेशन जैसा बन जाएगा और वह हीलेगा नहीं यह बहुत एक सिंपल आइडिया है ज्यादा कॉं हिलाया आरे वाह मस्त और वही बातल को हम टैंक पर रखेंगे तोड़ा पानी अगर डाल देते हैं तो उसका वेट बड़ेगा स्टेबिलेटी बड़ेगा नाव जब हम उपर का ब्रेस रखेंगे तो वह और स्टेबल बैटेगा उपर हिलेगा नहीं देखा पिकोज सिलिक बाटल आड़ किया तो उसका है प्लस मैनस हुआ है तो अब हमारा मेजरमेंट्स वगड़ा सब हो गया तो पूरा हमारा प्लानिंग हो गया सब सामान रेडी है सब साफ है गलास साफ है बहुत इंपोरेंट फिर से दौरा रहा हूं गलास साफ होना चाहिए अगर तोड़ा सिलिकॉन का रेजिड्यू रह गया तो वहां पर बबल्स बनेगा और टीक से ग्लास टू ग्लास चिपकेगा अभी सिलिकॉन डालने का टैम सो मेतड है पहले यह वाला कवर करेंगे फिर यह चोटा पट्टी डालेंगे फिर उसका टॉप में हमारा ब्रेस डालेंगे तो यह सिस्टम है फटा फट डालते हैं चलो ओके ऍटी संदीब हमारा संदीब गण रेडी है संदीब गण रेडी है ओभीय चालू सो शिलिकॉन जैसे आप देख रहे हो गाप में फिल हो रहा है ओके नो एकी स्मूथ ऐक्षिन में फिल होना चाहिए यह हमारा जो गन है इसमें व तो स्मूथ आक्षिन बहुत इंपोर्टेंट है यहां पर यह अल्री तोड़ा बहुत सिलिकॉन है और हम बैलेंस का गैप बरने वाले नो यहां पर कोई भी गैप नहीं होना चाहिए अभी संदीप क्या कर रहे हैं देखो दबा रहे हैं हाथ से नव यह बहुत ज़रूरी काम है और विकॉस जरा सा अगर गैप हो जाता है और न पुराना सिलिकॉन और नया सिलिकॉन के बीच में पानी गुसेगा और अगें सें रिकेज का प्रॉबम तुमम काुझ नो यहां पर बाहर ग्लास के बाहर तोड़ा सिलिकॉन है उसका कोई प् कोई भी ग्याप नहीं है पुराना सिलिकॉन और नया सिलिकॉन यहां पर देखो एक चोटा सा एर बबल है तोड़ा दबाना पड़ेगा अब पूरा निकल गया सो अगेन पेशिंट्स वाला काम अराम से करना है और सिलिकॉन जब करते हैं तो एक और इंपॉर्टेंट चीज है दूसरे हाथ में पेपर रखो टिशू पेपर हो न्यूस पेपर वह बेस्ट है बिकाज यह काम होने के बाद हाथ साफ करने के लिए पेपर ही बेस्ट है कपड देता है पूरा सिलिकॉन अंदर के तरफ जो एक्सेस सिलिकॉन है उसको हम उंगली से ही लेवल कर रहे हैं कोने में अभी जो नया पीस डालेंगे उसमें बैलेंस हो जाएगा और नीट दिखेगा नाव जैसे आपको दिख रहा है तरू पूरा ग्याप में सिलिकॉन बर्गया है कही पे भी एरबबल्स नहीं है पूरा सिलिकॉन बर्गयाए उके कहीं पे भी ग्याप नहीं है यह वाला पीस ड़लने का टेम अलरी हमने लाइन मार किया है ओकी यह लाइनमे उसकिने लमेंसराह इसके नीचे 2-1 बैटत तो अगें इंपोर्टेंट अच्छे से जहां पे सिलिकॉन लगने वाला है साफ हो जाना चाहिए टिशु पेपर या नियूस पेपर विकाज यहां पे मेरे को कोई भी ग्रीस या कुछ भी नहीं चाहिए नौ यह नया पीस विट करने से पहले हम हल टेप डालें ज़रूरी है कि टेप टाइट बैटे ओके कीच के टेप डालेंगे इसमें क्या होगा यह दोनों ग्लास तोड़ा प्रेस करके संधीप जैसे प्रेस करके तोड़ा डाल रहें वो सपोर्ट मिलेगा नहीं तो वो ग्याप ऐसे ही रहेगा वो हमें नहीं चाहिए ठीक है नो यह टाइम ने तोड़ा सिलिकान बाहर भी आ सकता है नॉट अनिश्यू अगें वह हम बाद में सुखने के बाद अराम से निकाल सकते हैं ठीक है नॉट प्रॉब्लम यह टेप खीच के डाला है सपोर्ट के लिए कोई भी टेप आप यूज़ कर सकते हो जो स्ट्रॉंग है एक और टेप ड दालने का ज़रूदात है ताकि यह जो दो गाप है इक्वल हो जाए विकॉस अल्रड़ी यहां पे नीचे कुछ गाप है ना सिलिकॉन को सेम होना चाहिए ठीक है नॉट यह काम अगर तीक से हो जाए तो इससे जादा कुछ चाहिए नहीं अक्शली देखा जाए तो कुछ अगर कुछ लीक होने का गुंजाइश है तो उसको आज ही टीक करते हैं तो इसलिए हम वो ब्रेस डाल रहे हैं चोटा वगरा पट्टी वगरा डाल रहे हैं जो सपोर्ट करेगा यह ग्लास को और आगे लीक होने का चांस भी कट कर देगा ओके इंपार्टन चीज हमें करेक पड़ गया टैंक के अंदर चिपकेगा यह साइड है और यह एक साइड है है ठेक है अगे स्मूद अच्छं से अगर हम स्लिकान डालेंगे तो वह अच्छे से पकड़ेगा. ठीक है नो सिलिकॉन अगर तोड़ा सा जादा हो गया तो यह स्लिप हो सकता है तो यह काम करते टाइम अन्निसेसरली जादा मट डाल है हमारा लाइन का मेजरमेंट देखना बहुत ज़रूरी है यहां पर है लाइन यह और यह जो टुकड़ा है यह यहां पर ब्रेस बनके यह लाइन पर करेक्ट बैठ गया यहां पर टच हो रहा है क्या देखते हैं ओके यहां पर भी प्रेस करना है और ज़रूरी है कि कोई एर बबल्स नहीं है यहां पर तोड़ा मेरे को दिख रहा है तोड़ा दबाते हैं संदीब नो यह तोड़ा दबाने से वो अगर एर बबल है भी तो वो निकल जाएगा मेरे हिसाब से निकल गया है कोई एर बबल नहीं है नो दर जो नीट जॉब ओके नो यह जो पट्टी डाला है एक यह दोनों ग्लास को सपोर्ट कर रहा है ताकि आगे जाके कोई प्रॉब्लम न और वो उपर का जो ढूला हैो ग्लास वह दालें गे उसको भी सपोर्ट दे तो यह तीन काम कर रहा है। 쿠 प्रेक्ट्री सें जोड्य करना जरूरी है यहां पर कि ऑपढहा के रहा क्टरिया सेक्षा इक है तोनों एधिश्ट करना है फिकाल आदि करना है पतार नेचैन गार्व perspective कर करने की घरतуска बिकाल नेशे का फिर नीचे का जूल करना है और पिर गतोगरस का में करें लोड़ का है अब हमारे triangle जो brace है उसमें silicone डालने का silicone डालना है और डाल रहें again you know easy pressure bubbles नहीं होना चाहिए अगर straight line में आता है तो better है and अंदर भी हमारे नीछे वाले brace के उपर भी हमने silicone डाला है अब ये वाला brace बिटाएंगे तोड़ा प्रेजर डालना पड़ता है ताकि यह करेक्टली बैट जाए और यह लेवल करेक्ट हो तोड़ा सिलिकॉन उपर आएगा नॉट अनिशू अगेन वो ड्राइ होने के बाद हम उसको निकाल सकते हैं यह सब सिलिकॉन डल गया सब पीस अपने अपने जगह में बैठ गये यह सपोर्ट भी है ठीक है आपने देखा कि हमने सपोर्ट कैसे बनाया स्ट्रॉंग बनाया यहां से यह जो उपर का पीस है उसमें टेप डालेंगे ताकि वो हीले ना इस प्रिकॉशन चलो सब पीसे सब अपने जगह पे जितना ज्यादा आप वेट कर सकते हो उतना अच्छा अटलीस्ट एक पंद्रा गंटा तो चाहिए इसको सूपने के लिए अगेन मैंने जैसे कहा था कि यह पूरा AC का माहौल है तो जल्दी सूपेगा एसी पानी निचोड़ देता है बट एक 12-15 गंटा मिनिमम चाहिए चाहिए पानी बरने से पहले अगर आप तोड़ा एक्स्टेंड कर सकते हो 18-24 आर्स कर सकते हो तो और भी अच्छा अगेन आप अगर गुड क्वालिटी का सिलिकॉन यूज करते हो तो ज्यादा जल्दी काम होगा अगे हमने यहां पे डाव डी ओ डव डाव कॉर्णिंग करके कंपनी है इनका हमने सिलिकॉन यूज किया है यह अच्छा क्वालिटी का है आप भी यह यूज कर सकते हो इसको अभी सुखने देते हैं तो इसको अब ब्लेट से क्लीन करेंगे पानी बरेंगे सिस्टम को चाल लगता है हमारे लोचुज यहां पर सब आये हैं देखने के लिए कि हम क्या कर रहें यह क्या क्या काम हो रहा है यह शायद यह सिलिकॉन का स्मेल अच्छा लगता है इनको पताने इन अशा लग रहा होगा मस्ती तो करी रहे हैं कि सो अभी हमने लीक फिक्स किया है सिलिकॉन डाल के चिपकाया है टेप डाला है जो भी करना तक किया है अभी अट लीस्ट एक 12-15 आर्ज उसको चोड़ना है सुकने के लिए यह एसी रूम है जल्दी सुकेगा तो एक अडवांटेज है बिकॉस हमें जल्द से जल्द पानी बरना है लीक टेस्ट करना है और हमारे मचली को तकलीफ हो रहा है तो वह स्टॉप करना है बिकॉस यह टाइम में फिल्टर न अर्ज ने करना है जल्दी नहीं करना है तो मैं आशा करता हूं कि आपने यह वीडियो से एक इंट्रेस्टिंग बात सीखी समझी कि अगर कोई existing running tank में लीक होता है तो उसे कैसे fix किया जा सकता है यह subject अच्छा है मज़ेदार है और आपने enjoy जरूर किया है सो हमेशा के तरह मेरे तरफ से एंड आज बैंगलोर ओफिस में cameraman अनिल शनॉय संदीप जो इतना मेहनत करते हैं और बाकी के मेरे पूरे टीम के तरफ से भी आप सब को थांक्यू नमस्ते कुदाफिश अबाकेर एंड सच्रियकार बुरी नजर वाले का मुकाल बट यह सब सुल्चन के अपने आपको तसलिपने वाली बात को गए बुरी नजर यह भो वागरा वगरा वैड्न होते हैं और संदीपकूर्ड करना ज्यादा descriptive कोई भी प्राब्ल्म को सलूषन में पेफोकस करो प्राब्लम पेढ़ा temperature तो अगर संदीशन करते हो तो जल्दिए मिलेंग कर दो कर दो